नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 40 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपना कार्य करते हैं और आगे की ज़िंदगी के विषय में जानना चाहते हैं कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। व्यापार भी है इनका, तो व्यापार में क्या ग्रोथ मिलेगा इनको, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहराई के साथ बताने का और समझाने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर से मैं बहुत एक्सपेक्ट पर चर्चा करने वाला हूँ, क्योंकि इनके हथेली पर बहुत ज़बरदस्त पॉजिटिविटी है, इनके हथेली पर बहुत ज़बरदस्त पॉजिटिविटी है। और ऐसी ही पॉजिटिविटी जिस भी जातक के हाथ पर हो, वो जातक अपने ज़िंदगी पर आगे ज़रूर बढ़ते हैं, वो जातक अपने ज़िंदगी पर ज़रूर तरक्की करते हैं, इस बात की गारंटी है। क्योंकि इनके हाथ पर ना सामान्य सूर्य रेखा नहीं है, सूर्य रेखा इनके असामान्य है, असामान्य अवस्था में मतलब बहुत गजब है। ऐसे सूर्य रेखा वाले व्यक्ति मल्टी टैलेंटेड होते हैं, साथ ही साथ अपने ज़िंदगी पर बहुत आगे बढ़ते हैं और बहुत आगे बढ़ने के लिए प्रयासरत भी रहते हैं। तो इन सूर्य रेखा के विषय में एक ही कथन है कि ये सूर्य रेखा जिस भी व्यक्ति के हाथ पर होती है, ऐसे व्यक्ति बहुत टैलेंटेड, बहुत गुणी और अपने गुण के दम पर इनको पहचाना जाता है, जाना जाता है। तो आइए देखते हैं हम क्या है इनके हाथ पर अवस्थाएं और कैसे इनका व्यक्तित्व है, क्या इनकी पॉजिटिविटी और क्या इनकी नेगेटिविटी है। क्या ये आगे करोड़पति बन सकते हैं? करोड़ों का कार्य तो आज भी है और आगे भी करोड़ों का कार्य इनका होने का पूरा चांसेस है। तो ये मैं सूर्य रेखा का बात कर रहा था, क्या अद्भुत सूर्य रेखा, मतलब एकदम गजब सूर्य रेखा पूरे हथेली पर है। और जब भी हृदय रेखा से ऊपर की सूर्य रेखा आ जाए तो ऐसे व्यक्ति आधिकारिक सम्मान को जिंदगी पर पाते हैं। आधिकारिक सम्मान कहने से अर्थ है कि ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा सम्मानजनक होते हैं, सम्मानजनक कार्य करते हैं, लोग इनको सम्मान करते हैं, इनके गुण के आधार पर इनको सम्मान किया जाता है। और दिमाग इनका जो होता है ना, वो गजब का तेज होता है। मतलब ऐसे व्यक्ति मल्टी टैलेंटेड होते हैं और गजब की मानसिकता होती है, गजब की तेज मानसिकता होती है। किसी भी प्रकार के कार्य को ये मिनटों में सुलझा सकते हैं। सूर्य रेखा आपके गुण को दर्शाता है। बड़े प्रशासनिक अधिकारी, बड़े एडमिनिस्ट्रेटिव पद पर रहने वाले व्यक्ति के हाथ पर भी ऐसे सूर्य रेखा देखी जाती है। मतलब ऐसे व्यक्ति अपने गुण के दम पर पूरे समाज में प्रकाशवान रहेंगे, इनके गुण के दम पर इनको सब लोग सराहेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गुणी होते हैं। और अगर ये जॉब का भी तैयारी करते, पढ़ाई लिखाई भी अगर ठीक तरीके से कर लेते, चूँकि इंटरेस्ट कम होने की वजह से शायद नहीं किया हो, तो ये बड़े पद पर रहते, नहीं भी है तो बड़े व्यापार के मालिक बन सकते हैं और बढ़िया पैसा ज़िंदगी पर कमा सकते हैं। तो एक बेजोड़ दिखने वाली सूर्य रेखा इनके हाथ पर है जो कि अविश्वसनीय है। अभी मैं आगे चल रहा हूं और क्या पॉजिटिविटी इनके हाथ पर है।
एक अद्भुत से दिखने वाली बुद्ध रेखा जिसको मरकरी लाइन कहते हैं, तो बुद्ध रेखा मतलब बिजनेस की रेखा। मूलभूत रूप से जातक का व्यापार होता है और व्यापार में तरक्की करने के योग को भी ऐसी बुद्ध रेखा बताती है। उसके उपरांत यहाँ से भी एक बुद्ध रेखा आगे बढ़ रही है, जो कि ये भी बड़ी बेमिसाल मानी जाएगी, ये भी बड़ी कमाल मानी जाएगी। तो इस बुद्ध रेखा के फलस्वरूप जातक का करोड़ों का व्यापार होता है और जातक अपनी ज़िंदगी पर निरंतर आगे ही बढ़ते हैं। क्योंकि मनी ट्रायंगल भी इस अवस्था में बना, एक ग्रेटर ट्रायंगल बना, क्योंकि यहाँ पर एक छोटी सी मनी ट्रायंगल इस भाग्य रेखा से बनी और आगे ये proper greater triangle, proper greater triangle बना, बिल्कुल डाउट नहीं है। तो इस केस में भी जातक की ज़िंदगी पर धन आता है और धन आगमन के योग को ये बताता है। तो ये तो चीज़ आपने देख लिया, यहाँ पर से इनकी ये दो पॉजिटिविटी, उसके उपरांत और भी पॉजिटिविटी इनके हाथ पर है। इनकी पॉजिटिविटी है ना, ये देखो बहुत बढ़िया इनकी भाग्य रेखा है। इनकी भाग्य रेखा बहुत ज़बरदस्त है। ये भाग्य रेखा इंडिकेट करती है जातक भाग्य के भी धनी होते हैं। कुछ स्क्वायर जैसी आकृति बनी है तो मल्टीपल प्रॉपर्टी के सुख को बताता है और जातक एक समय के बाद लाइफ में बहुत पैसा कमाता है। अभी चालीस वर्ष की इनकी आयु है, मैं बताऊंगा वो समय इनका कब आएगा। थोड़ा पेशेंस बना के रखें और जीवन में एक समय के बाद निरंतर तरक्की के योग आपके हथेली पर बने हुए हैं, जो जातक की ज़िंदगी पर तरक्की को, अचीवमेंट्स को बताती है और समझाती है। ये तो लाइंस के एवज में पॉजिटिविटी थी, इसके उपरांत भी लाइंस के एवज में और भी पॉजिटिविटी है, जैसे कि इनका एक बहुत बढ़िया square sign, ये square sign जुपिटर पर बना है और जुपिटर पर बना square sign इंडिकेट कर रहा है कि ऐसे व्यक्ति बड़े उच्च सम्मान को पाते हैं और एक एज के बाद बत्तीस वर्ष से पैंतीस वर्ष की आयु के बाद ज़िंदगी पर ज़्यादा ग्रोथ मिलता है और कंफर्टेबल लाइफ बिताते हैं। एक पराक्रमी व्यक्ति के रूप से इनको जाना जाता है और ज़िंदगी पर बड़ा कार्य, बड़ा मुकाम हासिल करते हैं। तो ये तो चलो देख लिया आपने, ये सब इनकी पॉजिटिविटी थी। जैसे बुध पे खई रेखा भी थी, ये भी आपकी तेजी का परिचय कराती है। जातक बहुत तेज होते हैं, दिमाग इनका बहुत तीव्र गति से चलता है, इस बात का ये परिचय तो करा ही रही है। अभी हम और भी चीज़ों को देखते हैं इनके हाथ पर। ये तो केवल और केवल लाइंस के एवज में पॉजिटिविटी थी। अभी थोड़ा हम प्लेनेटरी कंडीशंस के एवज में पॉजिटिविटी को देखते हैं। तो सबसे पहला था शुक्र, बहुत बढ़िया शुक्र है, लग्जरियस ज़िंदगी रहता है और भी बहुत प्रकार की चीज़ें शुक्र के द्वारा मिलती है, वो मैं आगे विचार करूंगा। मंगल दोनों बढ़िया इनका हाईली डेवलप्ड है और चंद्रमा भी बढ़िया है, सन मरकरी भी इनकी काफ़ी अच्छी है, बृहस्पति भी ठीक ठाक है, थोड़ा गड़बड़ भी था लेकिन ठीक है। तो मैक्सिमम प्लैनेट्स इनके अच्छे कंडीशंस में हैं, जो जातक की ज़िंदगी पर कंफर्ट को बताती है। और जिस भी व्यक्ति का मैक्सिमम प्लैनेट्स काफ़ी अच्छा हो तो उसके लिए लाइफ में कोई समस्या नहीं होती, उसके लिए ज़िंदगी पर कोई परेशानी नहीं होती, वो ज़िंदगी पर बहुत सुख सुविधा को बिताते हैं। ये इस बात का परिचय भी करा रही है, क्योंकि आपका बृहस्पति जो है के अलावा भी और भी जो प्लैनेट्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, लेकिन थोड़ा जुपिटर हल्का दबाव में, मैं उस बात को विचार करूंगा। मैक्सिमम प्लैनेट्स आपके वैसे अच्छे कंडीशंस में हैं।
तो ये अच्छे ज़िंदगी को बताती है। अभी हम विचार करेंगे इनके नेगेटिविटी पर, क्योंकि नेगेटिव चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी होता है। आपकी ज़िंदगी पर पॉजिटिव चीज़ तो आपको फ़ायदा ही देता है, लेकिन अगर अपने हम नेगेटिव चीज़ पर विचार कर ले और उसके लिए आगे कुछ वर्कआउट कर ले, मतलब कुछ उपाय कर लें, तो आपके ज़िंदगी पर वो जो नेगेटिविटी है ना, वो ज़्यादा आपको परेशान नहीं कर पाएगी और पॉजिटिविटी आपको ज़्यादा अच्छा फल दे पाएगी। कैसे दे पाएगी, एक लॉजिकल सेंस में मैं आपको बताऊँ तो अगर आप सौ रुपये कमाते हो, अगर आप सौ रुपये कमाते हो और आपका पचास रुपये खर्चा है, अगर आप अपने खर्चे पर नियंत्रण कर लो तो कमाई आपकी उतनी ही रहेगी, लेकिन सेविंग्स आपका बढ़ जाएगा। क्योंकि अभी आप पचास रुपये सेव कर रहे थे, अगर खर्चे पर नियंत्रण हो जाए तो आप उस समय सत्तर रुपये सेव करोगे, तीस ही खर्च होगा। मतलब जो आपकी नेगेटिविटी है, अगर उस पर हम कोई वर्क कर ले तो जो नुकसान आपको लगना है वो नुकसान आपको बहुत कम अमाउंट में लगता हुआ नजर आएगा, जिससे आप काफ़ी ज़्यादा पैसा बचा पाएंगे और ज़िंदगी पर आगे बढ़ पाएंगे और काफ़ी टेंशन्स भी आपके ज़िंदगी पर कम रहेंगे। इसलिए मैं सभी से आग्रह करता हूँ, सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ, खास करके अपने नेगेटिव चीज़ पर तो आप ज़रूर ध्यान दीजिए और उसको ठीक करने हेतु जितना बन पड़े आप उपाय ज़रूर कर लीजिए। तो अभी मैं आगे देख रहा हूँ इनकी नेगेटिविटी क्या है। जुपिटर शुरुआती दौर में गड़बड़ थी, तो डेफिनेट रूप से आपकी स्ट्रगल्स काफ़ी आपके ज़िंदगी पर रही है। ये स्ट्रगलिंग लाइफ को इंडिकेट करती है। जातक के पारिवारिक समस्याएं भी रहती हैं, दाम्पत्य जीवन में भी किसी न किसी प्रकार की समस्याओं का सामना करना जरूर पड़ता है। चूँकि जुपिटर का तनाव था और कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में प्रॉब्लम्स और एक पीरियड में मान हानि के योग को भी ये बताता है। तो जुपिटर इनका तनाव भरी स्थिति में था। और दूसरी, मैं जब इनके जीवन रेखा पर ठीक तरीके से गौर कर रहा हूँ तो जीवन रेखा पर ना एक ऐसे करके लाइंस मुझे और दिख रही है जो कि एक, एक टेंशन वाली अवस्था को दर्शाती है। जब भी जीवन रेखा के समतुल्य एक रेखा ऐसे दिख जाए और थोड़ा डार्कपन आपको लाइफ लाइन में दिखे तो ये इस पार्टिकुलर एज में आपको समस्या को बताती है। देखना समझना, अगर आप ठीक से फील कर रहे होंगे तो यहाँ तक एक लाइन है जो इसको कहीं ना कहीं घेर रही है, लेकिन इसके उपरांत एक लाइन नहीं है और आगे भी वो लाइन नहीं है, ये, ये साइड वाली कोई रेखा नहीं है। इसका मतलब होता है इस पार्टिकुलर समय तक आप समस्याओं से ग्रसित रहते हैं, तनाव युक्त जिंदगी आप बिताते हैं और वो तनाव बढ़ के कोई धोखे के में भी तब्दील हो सकता है, कोई बड़ी मुसीबत में भी तब्दील हो सकता है। तो जब मैं जीवन रेखा पर आऊँगा तो इस नेगेटिविटी का ना विस्तारण के साथ विचार करूँगा, जिससे आपको समझने में काफ़ी आसानी होगी और इसके लिए समय रहते हुए रेमेडी करने के बाद ना चीज़ें बड़ी नॉर्मल रहती, लेकिन रेमेडी जरूर कर लेना चाहिए। तो ये नेगेटिविटी थी। उसके उपरांत आपकी जो भाग्य रेखा जो है ना, अगर मैं प्रारंभिक समय से आपके हथेली को देख रहा हूँ तो बिल्कुल भी भाग्य रेखा का साथ नहीं है। और जब किसी व्यक्ति के, अ, ज़िंदगी पर भाग्य रेखा का साथ प्रारंभिक समय से ना हो तो ऐसे लोगों को थोड़ा सा ठोकर करना पड़ता है, लाइफ में स्ट्रगल्स करना पड़ता है, लाइफ में बहुत ऐसा प्रभाव आता है जिस प्रभाव में इनको लगता है कि क्या पता मैं अब आगे बढ़ भी पाऊंगा कि नहीं। एक निराशावादी सोच को भी बताता है, क्योंकि हम कोई कार्य कर रहे हैं और वो हमारा कार्य फलित हो ही नहीं रहा है।
हम जान लगा के किसी भी कार्य को कर रहे हैं, लेकिन उस कार्य में कोई स्टेबिलिटी नहीं है, उस कार्य में कोई मज़ा नहीं है। तो आपका माइंड ये बेशक कहेगा ना कि आखिर गड़बड़ी क्या है, आखिर दिक्कत क्या है, आखिर ये समस्याएं मेरे साथ ही क्यों हो रही है। तो वही वाली बात है, जब भाग्य का साथ ना मिलता है ना तो लाइफ में ये एक जो नेगेटिविटी है ना वो मन में भी आ जाती है और कहीं ना कहीं आपके कार्य क्षेत्र में भी वो दिखने लगता है कि आपको सम्मान या फिर आपको वो अचीवमेंट नहीं मिल पाता है। तो शुरुआती दौर में भाग्य रेखा आपके काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ में थी, जो कहीं ना कहीं भाग्य को लेकर कुछ समस्याओं को बता तो रही थी। तो मैं आपकी जीवन रेखा जब जो क्लियर करूंगा ना तो वो चीज़ क्लियर हो जाएगा। और अगर मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं तो भाग्य रेखा आपकी गड़बड़ थी पच्चीस में छब्बीस में साठ के आयु तक कंफर्म स्ट्रगल किया है आपने। तो ये कुछ इनके नेगेटिविटी थी। बाकी वैसे कोई खास नेगेटिविटी हाथ पर नहीं है। अभी मैं थोड़ा सा इनके प्रश्नों पर चलना चाहूँगा कि वैवाहिक ज़िंदगी कैसा रहेगा और हथेली पर क्या अच्छी खराब योग बने हैं, ग्रोथ ज़िंदगी पर होगा कि नहीं। देखिए, वैवाहिक ज़िंदगी के लिए सबसे पहले तो शुक्र को देखना बहुत ज़रूरी है, फिर आपके चंद्रमा को देखना बहुत ज़रूरी है, जुपिटर को भी देखा जाता है। थोड़ा सा जुपिटर में तनाव था तो पहले विवाह में किसी ना किसी प्रकार की समस्याओं को ये बता रहा था। और दो लाइंस इनके हाथ पर दिख रहे हैं मुझे, एक बहुत डार्क था, एक थोड़ा लाइट था। तो इसका अर्थ होता है कि लाइफ के एक पड़ाव के बाद आपकी ज़िंदगी स्टेबल होती है, वैवाहिक सुख आपको ज़्यादा मिलता है, लेकिन शुरुआती दौर में थोड़ी गड़बड़ रहती है आपकी ज़िंदगी। तो ये वाली बात थी। बाकी वैसे अगर देखा जाए तो ये पैंतीसवें वर्ष के बाद की आपकी वैवाहिक जीवन काफ़ी अच्छी रहेगी, काफ़ी संपन्नता के साथ रहेगी। चलो जी, ये चीज़ आपने देख लिया, तो ये इनके मेजर प्रश्न थे। बाकी आगे की ज़िंदगी कैसे रहेगी इस विषय पर इनको विचार चाहिए और हथेली पर क्या कुछ अवस्थाएं बनी हुई हैं, तो जीवन रेखा से मैं आ, आपके आगे की ज़िंदगी को कवर करने का कोशिश कर रहा हूँ, कर भी दूंगा। यहाँ से दबाव ये स्ट्रगल्स को तो बताता ही है प्रारंभिक समय में, फिर भी कुछ प्रगति के योग तो थे, ठीक ठाक परिवार से आप होते हैं, इंडिपेंडेंट बहुत जल्दी हो गए हैं आप अपनी ज़िंदगी पर। ये मान के चल लो अब अठारह उन्नीसवें वर्ष के आयु से दिमाग लगाना शुरू कर देते हैं, एकदम एकदम दिमाग लगाना ये शुरू कर देते हैं आगे बढ़ने के। तो उसके बाद यहाँ पर से मैं देख रहा हूँ तो एक तरक्की हल्की सी आपको मिले बाईसवें साल के आसपास। बाईस के बाद फिर ज़िंदगी ठीक थी, ठीक ठाक चल रही थी। बाईस से लेकर छब्बीस से लेकर छब्बीस ट्वेंटी सिक्स ईयर के बाद थोड़े तनाव स्टार्ट हुए, फिर ज़िंदगी ठीक ठाक चली। मूल तनाव आपका स्टार्ट हुआ इकतीस वर्ष की आयु से, इकतीस वर्ष से लेके फिर ये परस्पर आपके सैंतीस थर्टी सेवन ईयर्स तक तनाव रहा है आपका। बेशक आपका थर्टी सेवन ईयर्स तक तनाव रहा है। ये वाली लाइंस तो तनाव युक्त ज़िंदगी को बताती है। इस दरमियान कोई ना कोई समस्याएं आपके ज़िंदगी पर आई आती रही होंगी और महज अट्ठाईस वर्ष की आयु के बाद ही कोई योग बने हुए थे समस्या आने के।
सैंतीस वर्ष तक थोड़ा सा डमाडोल वाली स्थिति रही, सैंतीस वर्ष तक थोड़ी सी अप डाउन वाली स्थिति रही। सैंतीस वर्ष के बाद अगर मैं आपके हथेली को देख रहा हूँ तो फिर जीवन रेखा धीरे धीरे स्मूथ होते हुए नजर आ रही है। और ये इकतालीसवें बयालीसवें साल के आसपास या मान लो चालीस से लेकर बयालीस के बीच में बहुत बड़ी प्रगति का योग है। तो महज उनचालीस साल के आयु के बाद आप तरक्की को जरूर देख रहे होंगे और इन फ्यूचर भी आप तरक्की को देखते रहेंगे, ये हमारा प्रेडिक्शंस है। बाद बाकी जो भी आपकी नेगेटिविटी है उसको तो मैं ख़त्म करने के लिए जो भी सार्थक उपाय हैं उसको मैं आपको दूंगा। वो करने के बाद आपकी ज़िंदगी पर बहुत मेजर बदलाव आपको देखने को मिलेगा। तो आपके चालीसवें वर्ष में भी तरक्की है, फिर आपके देख लो तैंतालीस वर्ष में भी है, पैंतालीस वर्ष में भी है, ये छियालीस वर्ष में भी। आगे भी ज़िंदगी ठीक है, एक बावन वर्ष के आसपास भी है। बावन के बाद ना कुछ बड़ी यात्राएं हैं ज़िंदगी पर तिरपन में, में तिरपन से लेके आपके साठ तक ट्रायंगल्स है। साठ के बाद भी लाइफ लाइन अच्छी है, केतु पर्वत पे आकस्मिक धन लाभ, फिशनुमा आकृति, और आगे भी जीवन रेखा बढ़िया है। तो इसको दीर्घायु सेंस में ही हम बोलेंगे। तो मूल समस्याएं आपके चालीसवें वर्ष की आयु के बाद खत्म होते हुए नजर आ रहे हैं आपकी हथेली पर। तो इसका अर्थ ये होता है जातक की जिंदगी पर वैसे कोई प्रॉब्लम्स नहीं रहेगी। लेकिन एक बात और है, जो आपकी नेगेटिविटी है, जैसे जुपिटर आपका डाउन है, इसके लिए रेमेडी करने के बाद चीज़ें सार्थक रहेंगी। कुछ कुछ समस्याएं जिंदगी पर बनी रहेंगी और जिंदगी का नाम ही परेशानी है, तो कोई कोई परेशानी रहेगी, लेकिन मूल रूप से धन को लेकर कोई विशेष दिक्कत नहीं रहेगा। पैसे आपकी ज़िंदगी पर आते रहेंगे, धनागमन के बड़े अच्छे योग बने हुए हैं। तो जातक ज़िंदगी पर धनाढ्य व्यक्ति के रूप से जरूर जाने जाते हैं और जातक ज़िंदगी पर आगे बढ़ेंगे। चालीसवें वर्षों के बाद मेरे समझ से बहुत ही अच्छा समय है और आगे भी चलेगा। लेकिन कुछ कुछ परेशानियां जो आपकी कुछ प्लेनेटरी कंडीशंस के हिसाब से होती है, प्लैनेट्स के हिसाब से जो नेगेटिविटी होती है उस संदर्भ में होती है, वो थोड़ी सी बनी रह सकती है, उसके लिए हम सार्थक उपाय आपको दे देंगे। तो ये इनकी पॉजिटिव नेगेटिव सी अवस्थाएं थी। अभी इनके तरीका हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों का स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। ये आ गया स्क्वायर पाम। बड़े महत्वाकांक्षी होते हैं, जिद्दी प्रवृत्ति के इंसान होते हैं, मन में जो बातें बैठ जाए फिर उसको करने के लिए ये जान लगा देते हैं। सारे ही प्लैनेट्स में लगभग लगभग स्ट्रेंथ है। तो ये राजयोग कारी हथेली को बता रही थी, जहाँ पर से जातक की जिंदगी राजाओं के समान बीतती है। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से जिंदगी पर धन जरूर से आ जाता है। तो ये धन आगमन के योग को बताता है, जहां पर से जातक की जिंदगी पर पैसे डेफिनेट रूप से आते हैं। एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है आपकी, यवाकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता हो जरूर से मिल जाएगी। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन्स हैं, व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा महत्वाकांक्षी होते हैं, जिद्दी स्वभाव के होते हैं, महत्वाकांक्षी होते हैं, स्ट्रिक्ट होते हैं काफ़ी ज़्यादा, मतलब अपने थॉट्स से ये नीचे नहीं हट सकते, और थोड़े गुस्सैल प्रवृत्ति के भी होते हैं। तो गुस्से पर नियंत्रण करने की आवश्यकता नहीं, तो एक समय के बाद वो गुस्सा आपके लिए ही घातक हो जाएगा। तो गुस्से पर काफ़ी ज़्यादा नियंत्रण करने की आवश्यकता है। और एक ज़बरदस्त थंब है, तो एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का ये परिचय करा ही रहा है। ऐसे जातक का शानदार व्यक्तित्व होता है, जहाँ पर से अच्छी पर्सनैलिटी के साथ साथ ऐसे व्यक्ति अपने बात के भी बड़े पक्के होते हैं, तो बढ़िया थंब है। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी व्यक्ति समझदार हैं। कभी कभार रूडनेस आ सकता है, ये लाइंस जब भी रहें थोड़े से इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी को बताती है। वही गुस्सैल प्रवृत्ति ज़्यादा हो सकती है। वैसे देखा जाए तो दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, बस अपने गुस्से पर नियंत्रण करने की आपको आवश्यकता है। बाकी ये छोटी ये बड़ी इंसान काफ़ी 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 हिम्मती है। ये टेंड कर रही अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर आपके मेहनत को बताता है, सूर्य फिंगर आपके हिम्मत को इंडिकेट कर रहा है, बुद्ध फिंगर आपके कम्युनिकेशन स्किल को बता रहा है। तो ऐसे व्यक्ति की वाक्पटुता जो होती है ना, ये काफ़ी अच्छी होती है, चीज़ों को समझने की और समझाने की जो क्षमता होती है ना आप लोगों में, ये बड़ी ज़बरदस्त देखी जाती है, बड़ी खतरनाक। तो ज़्यादा किसी भी बात को बहुत ही अच्छे तरीके से समझा पाते हैं और समझाने का ताकत भी रखते हैं। और ज़बरदस्त आपके फिंगर लंबे करें, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छी समझदारी, अच्छा स्ट्रेंथ का ये परिचय डेफिनेट रूप से कराती है। अभी मैं आगे देख रहा हूँ तो यहाँ से दबाव है तो ये इंडिकेट करे थोड़े स्ट्रगल्स। ये एक स्क्वायर जैसी आकृति जरूर है, परोपकारी भी है, लोगों के लिए करना भी चाहते हैं, परिवार से जुड़े रहते हैं। जुपिटर अच्छा है तो दार्शनिक सोच के व्यक्ति है, समझदार भी है, चीज़ों को बहुत गहराई के साथ समझते समझते हैं, दूरदर्शिता होती है। मतलब कोई व्यक्ति नज़दीक से वो कार्य नहीं कर पाता, ये दूर से भी वो कार्य कर लेते हैं, दूरदर्शिता इसे वो कहते हैं। माइंड रेखा बहुत ही अच्छी है, दिमाग के तेज़ है, ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। हृदय रेखा भी काफ़ी अच्छी है, कुछ इमोशंस के लाइन तो थे सामान्य रूप से, बाकी विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं। ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी को दूर जरूर कर रही है। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त, थोड़े इरिटेशंस के योग जरूर थे, जातक जल्दी इरिटेट हो जाते हैं, ऐसे कह लो आप जल्दी गुस्सैल हो जाते हैं। बाकी आपका माइंड रेखा, हृदय रेखा काफ़ी अच्छी, संतुलित दिमाग के व्यक्ति हैं आप। क्या से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती, जिंदगी का लास्ट तक भाग्य रेखा दिख रही है तो भाग्य का साथ, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ, लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत बढ़िया है, जातक बहुत समझदार प्रवृत्ति के हैं। सूर्य रेखा इनकी अद्भुत है ना, इनके हाथ पर बहुत अद्भुत, बहुत अद्भुत, जहां पर से जातक मल्टी टैलेंटेड है। मतलब ऐसे व्यक्ति ना आइडिया, ऐसे व्यक्ति के पास ना आइडियाज़ का खान रहता है और इनके आइडिया के बाद ना नीचे हटने की तो बात ही नहीं है। सूर्य रेखा बहुत अल्टीमेट है। यहाँ से एक ब्रांच और है जो कि ये भी कमाल बता रही है। स्क्वायर जैसी आकृति आपके भाग्य रेखा और सूर्य रेखा के साथ है तो महज 36 वर्ष के बाद तो भाग्योदय होनी ही थी और खास करके 36 वर्ष के बाद ज़्यादा भाग्योदय होनी थी। छत्तीसवें वर्ष के बाद की भाग्य रेखा ना बहुत सेटिस्फैक्ट्री है, बहुत ज़्यादा कारगर है, बहुत अच्छी है। और आप फील कर लो अपनी ज़िंदगी पर कि आप छत्तीसवें वर्ष के बाद ज़्यादा तरक्की की और आगे भी निरंतर करते रहेंगे। बुध पर कई लाइन्स है तो इंडिकेट करते हैं ऐसे व्यक्ति बहुत तेज़ होते हैं, इनका दिमाग जो है ना बहुत तेज़ी से कार्य करता है और माइंड में किसी भी चीज़ को कैलकुलेट करने की बड़ी अच्छी कैपेसिटी और पोटेंशियल होता है। सन मरकरी अच्छी है तो हमेशा कोशिश करते हैं कि तरीके से ही कार्य करें, बुद्धि विवेक से ही कार्य करें।
दोनों मंगल इनका बढ़िया है, जबरदस्त है, तो हाईली एनर्जेटिक, पराक्रमी, डरते नहीं है, परेशान नहीं होते, गुस्सैल प्रवृत्ति के होते हैं, लड़ने के लिए आतुर रहते हैं, तो वो मत किया करें आप, गुस्सा पर नियंत्रण करें, वो आपके लिए तकलीफ दे माना जाएगा। और मंगल पर ये डार्क जैसी रेखा, इसमें कोर्ट कचहरी के लफड़े, जेल यात्रा के योग को भी ये बताता है। ये लाइन्स जिस भी व्यक्ति के हाथ पर होना तो कोर्ट कचहरी के लफड़े इन लोगों को होता है, तो खास आपको क्या केयर करना है, बाकी इसके लिए रेमेडी भी मैं दूंगा। चंद्रमा काफी बढ़िया है, कुछ आपके यात्राओं को बताता है। बुध रेखा बहुत जबरदस्त है, धन आने के योग आपके जिंदगी पर बने हुए हैं। और यहाँ से भी देखो तो ये भी धन आने के योग है, ये मंगल पर जारी है बुध रेखा, तो मंगल भूमि से जुड़ा हुआ कार्य को इंडिकेट करता है। अगर ऐसे व्यक्ति भूमि से जुड़ा हुआ कार्य करे, प्लॉटिंग का कार्य करे, तो इसमें ज़्यादा इनको बेनिफिट होगा। चंद्रमा बढ़िया है तो ज़िंदगी पर पैसा आना ही है। जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त, आयु दीर्घायु। मंगल रेखा भी ठीक है, पराक्रमी व्यक्ति हैं आप और समर्पण के साथ कार्य करते हैं, लग्जरी के प्रॉपर सुख के योग बने हुए हैं। ये लाइन से तो मनी मैनेजमेंट ज़िंदगी पर होता है, लेकिन हाँ तीसवें साल तक की ज़िंदगी में थोड़ा सा टेंशन आपके ज़िंदगी पर पारिवारिक संदर्भ में रहा है। बाकी ये लाइन्स है ना थोड़े से ये ज़्यादा सोचने पर मजबूर करती है। बाकी मंगल प्रबल है तो ये फालतू का सोचते भी नहीं, कभी कभार सोच लिए सोच लिए, बाद बाकी फिर बातों को बहुत लाइटली लेने का कोशिश करते हैं। वैसे चंद्रमा और शुक्र देखा जाए तो बहुत बढ़िया है, शादी के बाद भाग्योदय, पत्नी काफ़ी भाग्यशाली होती है इनके लिए। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर सब्सक्राइब कर दे। व्यक्तिगत रूप से मैं शास्त्र का दिखाना चाहते हैं और सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।